हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे चार स्टॉक्स के बारे में। सबसे पहला जो स्टॉक है वो है IRCTC। स्प्लिट का डेट अनाउंस हो चुका है twenty ninth of October. So twenty ninth तक ये स्टॉक प्राइस कहाँ तक जा सकता है उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो प्रीवियस हाई था फोर थाउजेंड ट्वेंटी के पास, एग्जैक्ट four thousand nineteen point seven zero, उसके ऊपर आज ब्रेकआउट दिया है, फोर्टी सिक्सटी पे बंद हुआ है। मुझे यहाँ से लग रहा है कि डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का जंप विद इन वन और टू डेज़ देखने को मिल जाएगा। आरएसआई काफ़ी ऊपर है, but super trend moving average दोनों ही पॉजिटिव है थ्री फोर एट ज़ीरो पे। मुझे नहीं लग रहा है यहाँ पे कि स्टॉप लॉस रखने की भी ज़रूरत है जब तक स्प्लिट नहीं होता। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोच रहे हैं तो अभी भी ये लेने जैसा है। अभी पंद्रह से बीस ट्रेडिंग सेशंस बाकी है एंड मुझे लग रहा है यहाँ से पाँच सौ से छः सौ रुपये और ऊपर जा सकता है। हो सकता है पाँच हज़ार भी टच करे, कोई बड़ी बात नहीं है। स्प्लिट होने के बाद पाँच हज़ार अगर ये स्टॉक प्राइस रहता है तो स्प्लिट होके आपका जो Share price है वो हज़ार पे आ जाएगा, और अगर आपके पास एक स्टॉक है IRCTC का तो वो पाँच में कन्वर्ट हो जाएगा। सो बेसिकली जो वैल्यू है आपका, जो पोर्टफोलियो में वैल्यू रहेगा वो उतना ही रहेगा, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे। बट यहाँ से आज जिस हिसाब से ब्रेकआउट दिया है दो सौ से तीन सौ रुपये के आसपास का अपसाइड देखने को मिल सकता है IRCTC में। फ़िलहाल आप बाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट स्टॉप लॉस अगर आप रखना चाहें तो थ्री फोर एट ज़ीरो का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। काफ़ी नीचे है, मुश्किल ही है यहाँ तक आना, बट फिर भी सेफ साइड आप अपने हिसाब से एक स्टॉप लॉस रख सकते हैं अगर आप ट्रेडिंग के हिसाब से देख रहे हैं। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से है तो किसी भी प्राइस पे बाई कीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फ्यूचर स्टॉक है, मोनोपोली स्टॉक है, IRCTC आप कभी भी ऐड कर सकते हैं। अगला जो स्टॉक है वो है zentec। यहाँ पे थोड़ी दिक्कत वाली बात मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया था 91 पे, उसके बाद ऊपर में ये काउंटर दो सौ सैंतीस, टू थर्टी सेवन तक गया, उसके बाद एक डाउन साइड देखने को मिला 180 तक आया। और अब भी आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो सुपर ट्रेंड पे 218, 219 का रेजिस्टेंस है, वो ब्रीच नहीं कर पा रहा है, और उसके ऊपर एक रेजिस्टेंस बनाया 225 पे। तो अगर आप फ्रेश एंट्री लेने का सोच रहे हैं, जब तक 225 क्रॉस नहीं करता है तब तक ऐड मत कीजिए। ये जो जंप देखने को मिला था ये न्यूज़ बेस्ड जंप था एंड मोस्ट लाइकली यहाँ से ये डाउन साइड देखने को मिल सकता है। सो फिलहाल के लिए थोड़ा अवॉइड कीजिए, फ्रेश एंट्री तभी लीजिए जब ये 225 के ऊपर जाए। अगर उसके ऊपर का क्लोजिंग नहीं देता है तो अवॉइड कीजिए zentec। RSI भी काफ़ी ऊपर है, सुपर ट्रेंड भी नेगेटिव हो चुका है। फिर भी अगर आपने बाई कर लिया है या बाई करना चाहते हैं तो एटलीस्ट 180 का एक स्टॉप लॉस ज़रूर रखें। 180 के नीचे अगर जाता है तो फिर और डाउन साइड देखने को मिल सकता है zentec में। सो फिलहाल zentec में अवॉइड करने की सलाह रहेगी। बस 225 के ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, उसके पहले नहीं। अगला जो स्टॉक है वो है suzlon energy. Suzlon energy में अगर आप यहाँ पे देखेंगे सुपर ट्रेंड के काफ़ी नज़दीक ट्रेड कर रहा है। 6.83 पे रेजिस्टेंस है, 680 पे आज बंद हुआ है।
ये सपोर्ट लाइन आप देख सकते हैं यहाँ पे, सपोर्ट लाइन को आप स्टॉप लॉस बना लीजिए अगर आप नया फ्रेश एंट्री लेते हैं। बट आज के दिन में सर्किट लगा था एंड मुझे लग रहा है कल के दिन में सुपर ट्रेंड पॉजिटिव हो जाएगा एंड यहाँ से दोबारा एक अपसाइड देखने को मिलेगा। इस काउंटर में एक चीज़ और देखने वाली बात है, यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन चला आ रहा है ये अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा एक सपोर्ट बनता हुआ नज़र आ रहा है नीचे की तरफ इन लेवल्स पे। और वहीं अगर आप ऊपर भी देखेंगे तो ऊपर के तरफ भी एक ट्रेंड नज़र आएगा। सो यहाँ पे ये काउंटर काफ़ी अच्छा एक मोमेंटम दे रहा है। सो यहाँ से अगर ऊपर जाता है तो इस बार हो सकता है ग्यारह रुपये के आसपास ये काउंटर देखने को मिले। सो फ्यूचर स्टॉक है ये भी, कंपनी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही है, बट अगर प्रॉब्लम सॉल्व होती है, सेल्स इंप्रूव होता है, प्रॉफिट आता है तो फिर काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दे सकता है सुजलॉन एनर्जी यहाँ से। अगला जो स्टॉक है वो है आइडिया। आइडिया की अगर मैं बात करूँ, न्यूज़ बेस्ड जंप इधर भी देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच रुपये के नीचे गया था, सॉरी छः रुपये के नीचे गया था, उसके बाद काफ़ी अच्छा एक रिवर्सल देखने को मिला। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस बारह रुपये पे, बारह के ऊपर ट्राई कर रहा है, दो बार जाके आ चुका है लेकिन क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है। सो अगर बारह रुपये के ऊपर नहीं जाता है तो फ्रेश एंट्री अभी मत लीजिए, यहाँ से हो सकता है दोबारा ये नीचे की तरफ आना स्टार्ट कर दे। बारह के ऊपर जाएगा तो एक चांस होगा, लेकिन to be on the safe side जब तक चौदह रुपये के आसपास नहीं जाता है तब तक अवॉइड कीजिए आइडिया। न्यूज़ बेस्ड जंप कभी भी आ सकता है, उसमें अगर किसी के पास हो ऑलरेडी ये शेयर्स तो उसे प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर आप फ्रेश एंट्री लेंगे न्यूज़ के बेस पे तो आपको नुकसान हो सकता है। सो थोड़ा संभल के ट्रेड करें इन काउंटर्स में एंड एक स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन कीजिए जब भी इन काउंटर्स में आप ट्रेड कर रहे हैं तो। फिलहाल के लिए आइडिया अवॉइड कीजिए। बारह से चौदह के ऊपर अगर जाता है तब एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी, वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.